आज हम Solar energy के बारे में, सौर ऊर्जा के बारे में पढ़ेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि यह हमारे जीवन में किस तरह से कितना उपयोगी है और इससे हमारे रोज़मर्रा की ज़रूरतों को किस तरह से पूरा किया जा रहा है। तो सबसे पहले हमें यह जानना ज़रूरी है कि सौर ऊर्जा होती क्या है। सौर ऊर्जा वह ऊर्जा है जो सीधे सूर्य से प्राप्त होती है। ये आप बचपन से देखते आ रहे हैं, जब से आपने होश संभाला है तब से आप सूर्य से एनर्जी को लेते जा रहे हैं। तो उससे आने वाली जो भी एनर्जी होती है उसको हम सौर ऊर्जा के रूप में जानते हैं। यह सौर ऊर्जा मौसम, जलवायु का परिवर्तन भी करती है। यही धरती पर सभी प्रकार के जीव जंतु, पेड़ पौधों का सहारा भी है। अगर यह Solar energy इस धरती पे ना आए तो बहुत सारे दिक्कतें आ सकती हैं। जीवन जो है अस्त व्यस्त हो जाएगा और इस अस्त व्यस्त होने की वजह से सारी चीज़ें, पूरी जो प्रकृति है वो डिस्टर्ब हो जाएगी। तो यह एक तरह से ऐसी एनर्जी रिसोर्स के रूप में हमारे धरती पे अवेलेबल है, जिसको जो कभी ख़त्म नहीं हो सकती, जो एक कैटेगरी में आती है, जिस कैटेगरी को बोलते हैं नॉन कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्सेज या फिर रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज। यह उन तरह के एनर्जी रिसोर्सेज होती हैं जिनको हम बार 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 रीयूज़ कर सकते हैं। एक बार इसकी एनर्जी को यूज़ करने के बाद हम पुनः इसकी एनर्जी को बार बार यूटिलाइज़ कर सकते हैं। यह ऐसी ऊर्जा स्रोत है जो कभी भी ख़त्म नहीं होगी। अगर यह ख़त्म होगी तो पृथ्वी के ऊपर जितनी भी रिसोर्सेज, पृथ्वी का जो संचालन है वो ख़त्म हो जाएगा। तो एक तरह से बोले तो अगर यह इसकी उपलब्धता ही इस पृथ्वी का, पृथ्वी को चलाने का एक एक साधन है। अगर यह सही से नहीं चलेगा तो बहुत सारी चीज़ें रुक जाएँगी। इस क्रम में सिर्फ यही नहीं कि सौर ऊर्जा ही नहीं, इस सौर ऊर्जा के वजह से वायु ऊर्जा भी जो है उत्पन्न होनी है, होती है, जिसका बहुत ही ज़्यादा रोल प्ले होता है। अगर यह ऊर्जाएँ सही तरीके से हमारे पृथ्वी पर ना आए तो हमारा जो जीवन है वो अस्त व्यस्त हो जाएगा। और इसी क्रम में इन सारी चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है। तो उसी क्रम में हम लोग जो बातें कर रहे थे इस सौर ऊर्जा के बारे में, सौर ऊर्जा बेसिकली सूर्य की किरणों से आई हुई वह एनर्जी है, उज्ज्वलन एनर्जी है, जिसको हम विभिन्न विभिन्न प्रकार के एनर्जी रिसोर्सेज के रूप में यूज़ कर सकते हैं।
और ये अपारंपरिक ऊर्जा स्रोत के अंदर आता है, जो कि मैंने पहले भी बताया था, नॉन कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्सेज और that is renewable energy resources, जिस एनर्जी रिसोर्सेज को हम बार बार यूज़ कर सकते हैं, जो कि अपारंपरिक एनर्जी रिसोर्स के रूप में उपयोग किया जाता है। तो कहना ये ये कि ये जो Solar energy है इसका उपयोग बहुत ही ज़्यादा है। अगर इसको हम सही तरीके से यूज़ करें तो इससे हम बहुत सारी चीज़ों को अपनी आज जो हम लोग कन्वेंशनल एनर्जी, जो पारंपरिक ऊर्जा स्रोत से जितनी भी चीज़ें हम चला रहे हैं, उसको हम इस तरह के ऊर्जा स्रोत से संचालित कर सकते हैं और इसका उपयोग करके हम बहुत सारी चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। तो भारत में सौर ऊर्जा हेतु बहुत सारे ऐसे कार्यक्रम भारत सरकार के द्वारा भी चलाए जाते हैं और चलाए जा रहे हैं, जो नवीनीकरण बोले तो एक न्यू डेवलपमेंट के रूप में ये बहुत ही ज़्यादा तेज़ी के साथ पनप रहा है। पहले हमारे पास कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्सेज जो हमारे पास पहले से जीवाश्म ईंधन के रूप में उपलब्ध थे, उनसे हम एनर्जी रिसोर्स को यूज़ करते थे और उनके यूज़ करके हम तरह तरह के एनर्जीज़ को अलग अलग उपयोगों में यूज़ करते थे। तो आज के डेट में भारत सरकार इस सारी चीज़ों को बहुत तेज़ी से उपयोग में लाने के क्रम में काम कर रही है और बहुत सारे ऐसे स्टेट्स हैं आपके इंडिया में जो कि इन Solar energy से बहुत सारे उपकरणों को चलाने का और उससे अन्य अन्य तरह की ऊर्जाओं को उत्पन्न करने का भी कार्य कर रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि यह बहुत ही तेज़ी से बढ़ने वाली, बहुत ही तेज़ी से इसका ग्रोथ हो रहा है, न ही सिर्फ इंडिया में बाकी बाहर देशों में भी। यह थोड़ा सा इसको इसका उपयोग का जो कन्वर्जन है वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, क्योंकि यह एक नेचुरल रिसोर्स से हम कृत्रिम ऊर्जा में इसको कन्वर्ट कर रहे हैं। तो नेचुरल जो ऊर्जा है उसको कृत्रिम ऊर्जा में कन्वर्ट करने के लिए हम इस एनर्जी रिसोर्स का यूज़ करते हैं। तो तरह तरह के उपकरणों को, तरह तरह के चीज़ों को कार्यक्रम में लाने के लिए हम इसका उपयोग करते रहते हैं। तो आइए हम इसके बारे में और आगे पढ़ते हैं। तो बेसिकली यह जो ऊर्जा है solar energy, the radiant energy which emitted from the sun, जो उज्ज्वलित प्रज्वलित एनर्जी है जो कि सन से हमें मिलती है, उस ऊर्जा को हम लोग यूज़ करते हैं और उस ऊर्जा को यूज़ करके हम अपने रोज़मर्रा की चीज़ों में इसको यूटिलाइज़ करते हैं। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं। Solar energy is a storage. तो Solar energy जो है वो स्टोरेज के रूप में कार्य करती है। Solar energy जो है Solar energy को हम स्टोर कैसे कर सकते हैं, पहले उसके बारे में पढ़े। अभी तक हमने बताया कि Solar energy के क्या होता है, किस तरह से उसको उपयोग करते हैं। अब उसको उपयोग को किस तरह से भिन्न भिन्न प्रकार से हम लोग कर सकते हैं उसके बारे में अब हम जानकारी लेंगे। तो Solar energy स्टोरेज यह एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट होता है इस एनर्जी को स्टोर करने का, क्योंकि यह एनर्जी प्रकृति में उपलब्ध है और इसको किसी बक्से में बंद करके हम इसकी ऊर्जा को उत्सर्जित नहीं कर सकते। यह पूरे ब्रह्मांड में फैला हुआ है, खासकर हमारे पृथ्वी के हर एक कोने पे यह उपलब्ध है और इसको इसी के वजह से इसकी एनर्जी को दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट करके हम स्टोर कर सकते हैं। तो ये बात बताने के क्रम यही है कि solar energy is available only during the sunshine hour. इस, इसका सबसे बड़ा यही बात है कि ये डे लाइट में, दिन में ही इस एनर्जी की सबसे ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग उपयोग कर सकते हैं। ये रात में भी अपनी ऊर्जा को छोड़ता है, लेकिन जितनी इंटेंसिटी दिन में होती है उतनी इंटेंसिटी रात में नहीं होती है। Consumer energy demand follow their own time pattern and the solar energy does not fulfill the match demand. तो कहने का मतलब यह है कि ये हमारी जो आजकल की सुविधाओं को हम यूज़ करने को जिन भी एनर्जी रिसोर्सेज को यूज़ करते हैं वो twenty four into seven work माँगता है। तो और हम किसी भी समय उस एनर्जी रिसोर्स चाह रखते हैं, लेकिन इस Solar energy का यहाँ पे ये थोड़ा सा एक डिमेरिट आ जाता है क्योंकि ये सिर्फ दिन के समय ही उपलब्ध होता है अपनी मैक्सिमम इनपुट के आउटपुट के साथ। तो इसीलिए इसको हम लोग रात में यूज़ करने के लिए विभिन्न विभिन्न प्रकार के दूसरे तरह के स्टोरिंग उपकरणों से मदद करके हम उपयोग में ला पाते हैं। इसीलिए ये थोड़ा सा कॉस्टलियर पड़ जाता है और इसके वजह से हम इसको स्टोर करने के विभिन्न विभिन्न प्रकार के उपकरणों का उपयोग करते रहते हैं। As a result energy store is a must to meet the consumer requirement. बातें ये दोनों पॉइंट्स को एक्सप्लेन करके ही ये बताई जा रही हैं, क्योंकि ये दिन में ही अवेलेबल होता है, ठीक है, जब वो चमकता है तभी अवेलेबल होता है और कंज्यूमर का जो टाइमिंग डिमांड है उसके बिहाफ पे भी इसको हम लोग स्टोर करते हैं। तो जैसा उसका रिक्वायरमेंट होता है, जैसे एनर्जी लेवल रिक्वायर्ड होता है उसके बिहाफ में हम इस एनर्जी को स्टोर कर लेते हैं। स्टोर करने का दो तरह से हम लोग इसको उपयोग में लाते हैं। एक तो हम डायरेक्ट एनर्जी रिसोर्स को यूज़ करते हैं और या फिर हम स्टैंड अलोन सिस्टम को यूज़ करते हैं जिसमें हम बैटरी को यूटिलाइजेशन करते हैं। तो एक नॉर्मल सिंपल सी बैटरी होती है जिस बैटरी को हम चार्ज करके इसको एक तरह से इसकी एनर्जी को हम लोग स्टोर करते हैं। तो आगे और पढ़ते हैं इसके, जैसे कि मैंने अभी हम लोग बात कर रहे थे कि इसको हम लोग स्टोर करते हैं और किस तरह से इसको काम में, तो काम में लाने का क्रम यही है कि Solar energy को बहुत सी तरीके से हम लोग यूज़ कर सकते हैं, जो कि आज के डेट में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। तो as a heat for making.